दोस्तों, इस न्यूज को बताने से पहले मैं हेटर्स के लिए एक कहावत कहना चाहूंगा कि भाई 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। तो दोस्तों कुछ ऐसी ही हालत हो चुकी है इन दिनों उन हेटर्स की जो कि भैया लगातार सोशल मीडिया पर पूरी बॉलीवुड को वर्ल्ड की सबसे गंदी इंडस्ट्री बताते हुए नहीं थक रहे थे। और भाई आज इन्हीं हेटर्स को इन्हीं के लैंग्वेज में वो लोग जवाब देने लगे हैं जो कि भैया कल तक इनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे थे। यानी कि भैया जैसे ही इन हेटर्स का असली चेहरा लोगों के सामने आया तो भाई लोग इनसे ये सवाल पूछने लगे, आज आप बॉलीवुड की बातें क्यों करने लगे हैं, आप आने वाली फिल्मों के रिव्यूज क्यों करने लगे हैं, आप उस फिल्म को देखने के लिए क्यों हमें कह रहे हैं जिस फिल्म का हिस्सा खुद Alia Bhatt है। यानी कि भैया ऐसे कई सारे कमेंट मैंने उन हेटर्स के चैनल पर देखे जो कि भैया पिछले 4-5 महीनों तक पूरी बॉलीवुड को गंदी इंडस्ट्री बताते हुए नहीं थक रहे थे। लेकिन भैया कहते हैं ना कि 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, यानी कि भैया झूठ की दुकान कब तक चलाओगे जनाब, एक ना एक दिन आपका सच सामने आएगा और आपका सच आपसे सवाल पूछेगा कि भाई पीछे जो तुमने झूठ बोला था उसका असली सच क्या है। और आज इन लोगों की हालत ये है भाई कि भाई ये लोग कमेंट में भी किसी का जवाब नहीं दे पा रहे हैं। तो भैया आजकल ये लोग बोलते नजर आ रहे हैं कि भैया मिर्जापुर अच्छी वेब सीरीज है, मिर्जापुर गंदी वेब सीरीज है, RRR का सपोर्ट करो, ये करो वो करो। तो भैया इन लोगों की लंका में अब आग लग चुकी है। और भाई ये जो आग लगी है ना, इसकी शुरुआत तो भैया खिलाड़ी कुमार ने अपनी फिल्म यानी कि लक्ष्मी बम से कर दिया है। यानी कि भैया लक्ष्मी बम को लेकर इतनी नेगेटिविटी फैलाई गई कि भैया लगातार Akshay kumar को लेकर ये बातें कही गई कि भैया Akshay kumar का फिल्मी कैरियर पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। भाई Akshay kumar भी बॉलीवुड के उन सितारों में से एक हैं जो कि भैया बॉलीवुड में नेपोटिज्म और ग्रुपिज्म को बढ़ावा देते हैं। भाई ये भी बॉलीवुड में जो आजकल गंदगी फैली हुई है उसके पक्षधर हैं। यानी कि भैया ऐसी कई सारी खबरें हम लोगों ने Akshay kumar को लेकर सोशल मीडिया पर देखी, लेकिन भैया Akshay kumar ने अपने एक हथौड़े से इन लोगों का जो झूठ था उसे चकनाचूर कर दिया है। और भाई कल तक जो Akshay kumar को बुरा भला कहते नजर आ रहे थे, आज वो Akshay kumar की आने वाली फिल्म यानी कि लक्ष्मी बम के ऊपर में वीडियो बनाते नजर आ रहे हैं। क्योंकि भैया Akshay kumar हर दिन कोई ना कोई रिकॉर्ड बना रहे हैं। भैया रिकॉर्ड कुमार नाम है उनका और वो रिकॉर्ड बनाते हैं। तो दोस्तों एक और रिकॉर्ड जुड़ चुका है Akshay kumar की आने वाली फिल्म यानी कि भैया लक्ष्मी बम से।
तो दोस्तों आपको तो पता ही है कि लक्ष्मी बम अगले महीने की 9 तारीख को रिलीज होने वाली है भाई OTT platform पे। और भाई अभी से इस फिल्म का बज इतना बढ़ चुका है कि भैया इस फिल्म को लेकर यह बात कही जा रही है, लेकिन भैया जब ये फिल्म OTT platform पे आएगी तो भैया कई सारे रिकॉर्ड तोड़ेगी। और इस बात की धमक हमें देखने को मिल चुकी है बुर्ज खलीफा के माध्यम से। दोस्तों आपको तो याद ही होगा कि भैया लक्ष्मी बम का ये गाना 18 तारीख को लॉन्च किया गया था यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे, और भाई एक हफ्ते के ही अंदर में इस गाने ने 50 मिलियन का आंकड़ा पार कर लिया है। यानी कि भैया 50 मिलियन व्यूज के साथ इस गाने ने यह बात सबको बता दी है कि भैया लाख बुराई कर लो Akshay kumar की, Akshay kumar अपने फिल्म से लोगों का दिल जरूर जीतेंगे। तो दोस्तों आपको बता दूं कि भैया 52 मिलियन व्यूज अब तक हासिल हो चुके हैं बुर्ज खलीफा को। तो आंकड़ों में अगर मैं बताऊं तो भैया 5,25,42,834 लोगों ने अब तक इस गाने को देख लिया है। यानी कि भैया बुर्ज खलीफा ने तो हेटर्स गैंग की लंका में ही आग लगा दी। यानी कि भैया उनकी दुकान में ऐसी आग लगी है कि भाई वो कहीं आराम से बैठ भी नहीं सकते हैं। तो भाई आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा कि भैया आपने भी ऐसे कई सारे हेटर्स को देखे होंगे जो कि भैया लगातार 4-5 महीने से पूरे बॉलीवुड को बुरी भली इंडस्ट्री बताते नजर आ रहे थे, लेकिन इन दिनों उन्होंने अपना पाला पलट लिया है और भाई अब वो बॉलीवुड की आने वाली फिल्मों के रिव्यूज करने लगे हैं। तो भाई पहले इन लोगों से आप लोग सवाल पूछना कि भैया पहले आप लोग सही थे या फिर आज आप लोग गलत हो। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल ViralNewsJunction को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मेरा नाम है नरेंद्र शर्मा,
और मेरा नाम है पूजा शर्मा।
ये मेरी वाइफ है। दोस्तों, आपने आज तक हमारे चैनल यानी कि ViralNewsJunction को बहुत सारा प्यार दिया है और मुझे उम्मीद है कि आप हमारे नए चैनल, मैडम आगे बताइए,
टेस्टी कटोरी को भी उसी तरह से प्यार देते आएंगे जिस तरह से अभी तक आपने ViralNewsJunction को प्यार दिया है।
दोस्तों हम अपने इस चैनल में आपको तरह तरह के व्यंजन बनाकर बताएंगे और उसके साथ बताएंगे कि कैसे आप अपने घर में बहुत ही आसानी से टेस्टी और हेल्दी फूड बना सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों से मेरा निवेदन है, यानी कि हम दोनों का निवेदन है कि आप हमारे इस नए चैनल को वैसा ही प्यार और विश्वास दें जो कि आज तक आपने ViralNewsJunction को दिया है।
निवेदन है
दोस्तों, हमारे इस चैनल का नाम है टेस्टी कटोरी और उसका लिंक हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है।
टेस्टी कटोरी।